गराज के पहाड़े अगाव में 9 सितंबर को फाइनेंस ओफिस में एक चोरी की बड़ी गटना गटी तसकरों ने ओफिस से 9,65,000 रुपे से भरी तिजोरी लूट ली लेकिन अब जिला LCV ने इस मामले को सुलजा लिया है पुलिस ने दो आरोपियों के कबजे से तिजोरी और पूरी नकदी बरामत कर ली है चोखाने वाली बात ये है कि इस चोरी को फाइनेंस ओफिस का एक करमचारी ही अंजाम दिया है फिलहाल पुलिस आरोपी से आगे की पुछताच कर रही है 9 सेप्टेंबर को मेगरज पुलिस स्टेशन में एक बात मी मिली कि जो लाइट माइक्रो फाइनेंस की जो ब्रांच है रामगडी के पास उसमें चोरी हुई है जब मेगरज पुलिस स्टेशन के स्टाप महां पहुचे तो हमें ये पता चला कि करीबन 9,65,000 के पैसे एवां DVR दो मोबाइल्स तीजोरी ये सब चोरी किये गए थे कभी भी 9 सेप्टेंबर की रात को ये हमें सारी बाते पता चलिए उसके बाद हमने BNS सेक्शन 331 अब्लीक 4 पर ये एफार रेजिस्टर की और हमारे जो DIG सर है शिविरेंद्रे सिंग यादफ सर उनके मार्ग दर्शन में LCB ने टीम्स बनाई टेक्निकल सर्वेलेंस और हुमन सोसिस के आधार पर एक पिकप डाला को रेकोगनाईज किया गया वो लेरो पिकप डाला था जिसमें ये सारा वो उसका शंकासपत अक्टिविटी लग रही थी ये माइक्रो फाइनाइंस कंपनी के पास जिसमें सारा मटीरियल जो मुद्दामाल था वो मेघरत से बाहर ले जाया जा रहा था वहीं आसपास घुमाया जा रहा था LCB की एक टीम ने बैठ कर सारा टेक्निकल एविडेंस को बहुत अच्छे से आनेलाईज करकर जो पिकप डाला का जो ओनर है रामचंद शाना भाई डामोर उस पर हमने जीरो इन किया जो मेघरज करेने वाला है राजपूर में उसको पहले पकड़ा हमारी टीम्स बनाकर कॉ एक है प्रकाश कुमार नटवर भाई डामो जो की काम करता था और दूसरा लक्ष्मन भाई रूपा भाई डामो जो एक वर्ष पहले काम छोड़ चुका था यह इन तीनों की मिली भगत थी इन तीनों ने यह पूरी प्लानिंग की थी और इस प्लानिंग के तहत उन्होंने यहां चोरी का अंजाम किया था एलसीवी की जो टीम है लेट बाई एलसीवी पी एचपी गरासिय इन्होंने पूरा-पूरा मद्दामाल रिकवर किया जितने रोकर रखम है नाइन लाग सिस्टी फाइफ थाउजन वो रिकवर हुए एक दो मोबाईल फोन रिकवर हुए ज यह पूरा-पूरा रिकवर करने में लसीवी कामियाब हुए है पहले कोई किसी ग्राइब को इन्होंने कोई ऐसा पहले इनके खिलाफ को एफायर रेजिस्टर नहीं है यह तीनों आरोपी में से दो जो आरोपी थे वो यही माइक्रो फैनेंस कंपनी में काम करते थे तो उन है इसमें से दो जो आरोपी हमें पकड़े हैं उसमें से एक मायट आरोपी हैं काम करता है एक जो वण्टिट आरोपी है लक्षमन भाय है वो अभी पकड़ने को बाकी है वो एक साल पहले इस मायक्रो फैनेंस कंपनी में